अचाओ कि सिलामँ अलेकुम रहमतुला है विटा रिलेटव फोजन का आज दूसरा टॉपिक हम इंस्कोस करेंगे पहले टॉपिक मैं आपको बेसिकुकज जो रिलेटव मोशन के वो सिखाये थे और आज के टॉपिंक में हम relative motion के बेटा जो applications है वो discuss करेंगे आज मैं आपको सिखाऊंगा यह जो relative motion का concept है इसको हम कहाँ पे और कैसे mechanics में use करते हैं mechanics की problems को solo करने के लिए particularly kinematics की problems को solo करने के लिए कैसे हम relative motion के जो concepts है उनको use करते हैं ठीक है बेड़ा तो basic से कुछ important problems दिखाऊंगा और उनी problems के जिरिये मैं आपको बेटा जो है इसकी applications understand करवाऊंगा ठीक है तो last में मैंने आपको last last में मैंने आपको कहा था कि this is a this is an object and this object has certain velocity it is moving with certain velocity and we have one more object and this is object b अगर a की velocity है for example 30 meter per second और b की velocity है for example 40 meter per second और अगर दोनों एकी direction में travel कर रहे हैं दोनों की velocity की direction same है they are parallel then मैंने आपको कहा था बेटा जो relative motion है relative velocity है अगर आप a की relative velocity निकालेंगे with respect to b या अगर आप b की velocity निकालेंगे with respect to a अभी जो a की velocity भी है 30 meter per second this velocity is with respect to ground या with respect to anything which is at rest similarly b की अगर velocity 40 है this velocity is with respect to ground और with respect to any stationary object अब अगर आप a की velocity निकालेंगे b के respect में मतलब अगर आप b से पूछेंगे की a की velocity की है तो मैंने आपको कहा था बेटा वी a b velocity relative velocity of a with respect to b अगर इनकी दोनों की direction सेम है तो फिर पहले आप a की velocity लेंगे that is 30 फिर माइनस करेंगे b की velocity that is 40 तो answer आपका 10 meter per second आएगा इसका मतलब है इसका magnitude 10 है इसका मतलब है अगर आप b से पूछेंगे न a की velocity क्या है तो b कहेगा a की velocity 10 है और अगर आप b से पूछेंगे इसकी direction कहा है किस direction में इसकी velocity है तो यहाँ answer नगे जो आया तो b कहेगा इसकी direction जो velocity के है that is opposite to my velocity जो इसकी direction है forward इसकी velocity इसको backward में लगेगी तो इसी तरह VBA आगर आपको निकालना तो पहले आप B की वेलास्टी रिखेंगे that is 40 फिर माइनस A की वेलास्टी लिखेंगे that is 30 तो आंसर 10 आएगा इसका मतलब आप पूछेंगे A से B की वेलास्टी कितनी है A पूछेगा A आपको आंसर देगा 10 and the direction of this velocity is along the same direction as that of A ठीक है और फिर मैंने आपको कहा था कि अगर आप इनकी direction अगर आप वेलास्टी की direction अगर opposite है तो तब जाके यह यहां पर plus हो जाता है अब अगर इनके बीच में कोई दूसरा angle है तो accordingly हम formula यूज करते हैं क्योंकि मैंने आपको बिटा general concept सिखाय था velocity of A with respect to B is actually velocity of A minus velocity of B but this is a vector equation तो मैंने बहुत ज्यादा focus किया था इस vector equation पे फिर मैंने खहा था अगर आपको इस VAB का value निकालना है velocity of A with respect to B तो फिर इस equation से निकालते हैं वेक्टर सब्ट्रेक्शन वाली equation से वी सुगैर प्लस VB सुगैर माइनस टुवाइस वी सुगैर इस वाली equation से बेटा फेट निकालते हैं वो answer accordingly जो हमारा जो direction का जो equation direction की जो equation है tan alpha that is B sin theta divided by A minus B cos theta यह equation हम बेटा I would recommend everyone जो भी यह class जो है पहली बार directly देखा है आप पहले यह relative motion का दूसरा लेक्शन का जो है पहला लेक्शर देखिए उसको आराम से देखिए क्योंकि उसी में मैंने यह सारे concept अच्छे से explain किये हैं तो तब जाके अगर आप पहले वो देखेंगे फिर यह देखेंगे आपको बेटा यह यह दूसरा lecture जो है आराम से समझ आएगा और आप इसको फि यह यह दिरोर से मनलो और यह दिस आप दूसरा हें उसी अभजेट यह दिस इन ऑब्जेक्ट बी ठीक है वेरे इंटरस्टे इस दिखेंगे अगर मैं आपको ऐसे कहूंगा यह जो बी की वेलफटी है ना यह 0 है और यह जो वेलफटी यह ज तैन मेलेटर पर से है है और इनके बीच में जो distance है ना this much distance let us suppose this distance is let us suppose this is 50 meter 50 liter के distance है इन दो के बीच में B is at B is at rest and the velocity of A is 10 meter per second अगर मैं आपसे question push हुआ simple basic question कि बताओ A को B तक पहुँचने में कितना time लगेगा A को यहां से यहां तक जाने में कितना time लगेगा तो आप basic equation 9th class के equation use करोगे velocity is equal to distance by time ठीए तो time निकालना है तो T is equal to S by V आपकी यहां से यहां तक distance दी है 50 meter क्योंकि यह straight line motion है तो हम directly equation को use कर सकते हैं और आपकी जो velocity है that is given 10 और यहां से आपका answer निकलेगा 5 seconds इसका मतलब A को B तक जाने में A को B तक जाने में पहुचने में बिटा 5 seconds का time लगेगा fine simple अब अगर मैं ऐसे करूंगा बिटा मैं आप अगर कहूंगा आपको B की जो velocity है ना that is 5 meter per second now B is not addressed B जो है यह मूग कर रहा है पहले case में इस वाले case में जो B था इसकी की velocity 0 है जिरू थी अब मैं आपको यही question फिर से पूछ रहा हूं A की velocity 10 है B की velocity 5 meter per second है और दोनों की बीच में जो initial distance है that is 50 meter per second sorry that is 50 meter तो बताओ how much time will this B take to overtake sorry will this A take to overtake B या how much time will this A take to reach to meet B तो बिटा B भी आगे जा रहा है A भी आगे जा रहा है दोनों की velocity की जो direction है ना वो सेम है दोनों सेम direction में जा रहे है इस direction में जा रहे है अब A की velocity जो है 10 meter per second तो obviously कुछ time के बाद ये इस A B को catch करेगा पकड़ेगा overtake करेगा आपको वो time निकालना है कि बताओ कौन से time के बाद A जो है ये B को catch करेगा अगर B rest में होता ना तो आपने ये जो इससे पहले problem solo की इससे आमसे निकालते directly पर अभी जो है B भी move कर रहा है A B A की velocity obviously ज्यादा है तो obviously A B को catch करेगा कितने time के बाद catch करेगा इन दो के बीच में अभी distance 50 meter की है बताओ कितने time के बाद ये इसको catch करेगा देखो बिटा यहां पर हम relative motion का concept ऐसे करते हैं इस motion को हम ऐसे भी लिख सकते हैं यह जो अभी यहां पर problem दी है हम इसको physics में ऐसे भी लिख सकते हैं मालो यह मैं यहां पर यह road बनाता हूं ठीक है फिर मैं यहां पर आपको A दिखाता हूं this is A, this is your A and here this is your B, fine? यह same diagram पिटा हम क्या करेंगे काम? ऐसे problem solow करने के लिए जिसमें दो objects के बीच में दोनों objects motion में हो और आपको कोई भी चीज निकाल ली हो for example आपको देखना है बताओ यहां से यहां तक कितना time लगेगा? यह किस time के बाद meet करेंगे? यह किस time के बाद इसको overtake करेंगे? यह किस time के बाद collide करेंगे? ऐसी problems को solow करने के लिए हम relative motion या relative velocity का concept ऐसे योज़ करते हैं देखो हम क्या करते हैं? हम दोनों objects मेंसे क्या करते हैं काम? हम दोनों objects मेंसे एक object को rest में लाते हैं इसकी भी velocity दी है? इसकी भी velocity दी है? दोनों objects मेंसे हम एक object को लाएंगे rest में अब rest में लाइने का क्या मतलब है, देखो क्या मतलब है, मैं आपको बताऊंगा, A की velocity थी 10, this was its velocity with respect to ground, और इसकी velocity है 5 with respect to ground, मैं आपको बताऊंगा, बताऊ मुझे बिटा, what is velocity of A with respect to B, A की velocity with respect to B में कितनी आएगी, A की velocity, B के respect में कितनी आएगी, अगर B से पूछेंगे न, A की velocity कितनी है, तो कितनी आएगी, तो हम ऐसे करेंगे, मैं यहां निकालूँगा, velocity of A with respect to B, तो आपको पता है, पहले lecture में, अगर दोनों की direction सेम है, तो velocity of A with respect to B होता है, बिटा, velocity of A minus velocity of B, तो आपका answer आएगा 10 minus 5, त second आएगा, तो इसका मतलब है, बिटा, इसकी velocity B के respect में, जो है, मैं लिखोंगा, इसकी velocity, velocity of A with respect to B, that is, वो आपका answer यहां पर आगया, that is 5 meter per second, ठीक है, अब दिखो, बिटा, अगर इसकी velocity B के respect में, 5 meter per second है, then you can take the velocity of B, velocity of B, बिटा, आप जो है, वो आप 0 ले सकते हैं, क्योंकि आप जो motion है ना, वो आप A, A की जो motion है ना, वो आप B के respect में कर रहे हो, discuss, जब भी आप motion किसी के respect में, discuss कर रहे हो, किसी के context में, discuss कर रहे हो, उस system की, उस object की, उस frame of reference की, जो अपनी velocity है, वो आप 0 ले रहे हो, 0 लेने का मतलब है, देखो बेटा, A, 5 meter की velocity से चल रहा है, B, 5 meter की velocity से चल रहा है, A चल रहा है, 10 meter की velocity से, पर अगर आप B को कहोगे न, A की velocity क्या है, तो B कहेगा, A की जो velocity है, that is 5 meter per second, क्योंकि यह अपनी velocity जो है, subtract करेगा, B को लगेगा, A की जो velocity है, that is 5 meter per second, अगर B को आप कहोगे न, आपकी अपनी velocity कितनी है, that is 0, हम यहाँ पे क्या कर रहे है, ऐसी problems में, हम ऐसी problems जो, जो है न, solo करते हैं, हम लेते हैं, इन दोनों मैंसे हम एक को लेते हैं, frame of reference, या हम इन दोनों मैंसे एक को select करते हैं, reference point, जिसके reference में हम दूसरे की motion discuss करेंगे, अब जब जिसको आप लोगे न, reference point, उसकी खुद की velocity आपको 0 लेनी है, 0 कैसे लेनी है, आपको जो भी velocity आप consider करोगी, सारी velocity उसी के regarding, उसी के context, उसी के respect में लेनी है, उसकी velocity खुद 0 आएगी, मालो, देखो ऐसे, मैं यहाँ पर रुका हूँ, my velocity is 0, कोई object आता है यहाँ से, मेरे सामने से गुजर जाता है इसे, मुझे अगर कोई कहता है उसकी velocity क्या है, मालो, यह मार कर है, यह मेरे सामने से च frame of reference, आप मुझे reference point ले रहा हूँ, तो मैं जब इसकी velocity measure करूँगा ना, मैं अपनी velocity assume करता हूँ, 0, तो मैं आपको कहता हूँ, जब यह मेरे सामने से गुजर रहा है, मैं कहूँगा, इसकी velocity 10, 10 meter per second थी, ठीक है, इसके बदले में ऐसे भी कह सकता हूँ, अब अगर मुझे आप कहेंगे ना, कि यह object किस direction में गया, मैं कहूँगा, यह right था, यह left है, तो यह object right to left जा रहा था, ठीक है, अब अगर आप इसी को कहोगे, इसको लोगे आप frame of reference, इसको of reference point लोगे, और मेरी motion consider करोगे, यह किस direction में जा रहा था, ऐसे, अब अगर इसी को लोगे ना, reference point, फ direction में, same है, इसमें कोई मसला नहीं है, फिर से देखो, अगर यह रुका हुआ है, और यह ऐसे जा रहा है, इसके बदले में आप ऐसे कर सकते हो, इसको इधर रोक लो, यह जाएगा ऐसे, these two motions are identical, physics में there is no issue, physics point of view से, these two motions are completely identical, इसकी velocity 0 है, इसकी velocity 10 है, पर इसकी velocity 10 है, with respect to this, अगर आप इससे पूछोगे ना, इससे पूछोगे इसकी क्या velocity है, तो इसकी यह बन जाता है, reference point, तो इसकी खुद की velocity 0 बनेगी, ठीक है, तो यह जाता है, मान लो ऐसे, यह जाता है आगे, इसकी velocity 10 है, इसके बदले में, अगर आप इसी को लोगे ना, reference point, फिर इसक आप इसी ऐसे problems में, जब दोनों की velocity दिये हों, जब दोनों के motion, दोनों के parameters दिये होते हैं, तो आप इन दोनों में से एक को treat करते हो, frame, एक को treat करते हो, reference point, और उसकी velocity होती है, खुद की velocity होती है, 0, या खुद की velocity, जो उसकी खुद की velocity है, वो बाग्यू मैंसे हमको adjust करनी पड़ती है, adjust मतलब जब इसकी velocity निकालोगे, वो आपको इसके respect में निकालनी पड़ेगी, जब इसकी velocity निकालनी है, वो इसके खुद के respect में निकालनी पड़ती है, समझा रहा है, तो जो आपने, जिसके respect में आपने motion discuss करनी है, उस object की अपनी खुद की velocity आपने पेटा 0 ल velocity कितनी है, 5 meter per second, this motion and this motion is completely identical, यहाँ पे B की velocity 5 है, और A की velocity 10 है, अगर आप B से पूछोगे, B बोलेगा A की जो velocity है, A की जो velocity है, वो 10 नहीं, क्योंकि अपनी velocity यह subtract करेगा, B को लगेगा A की velocity 10 है, तो B को लगेगा A जो है, यह मेरी तरफ आ रहा है, किस velocity से, 10 की velocity से, तो वही तो हमने यहां किया, हमने B से पूछा, बताओ A की velocity क्या है, तो B ने कहा, velocity of A, A with respect to B is 5, वो हमने यहां से निकाला, तो खुद की कितनी velocity है, इसकी 0, ठीक है, अब यह जो है ना, यह वाली motion, जब आपने दोनों में से A को rest में लाया, अब आप यह motion इस concept से solo कर सकते ह concept से solo करने का मतलब, बताओ, velocity होती है बेटा, distance by time, पर यहां पर आप इसकी velocity लोगे, यहां पर लोगे आप relative velocity, तो V के बदले आप लोगे बेटा, velocity of A with respect to B, this is equal, what is distance between them, वो वहां दी है ना, 50 meter, तो S is 50 meter, हां, divide, आपको time निकालना है कि किस time के बाद यह meet करेंगे, यह यही problem है बेटा, तो जब आप time निकालोगे, तो this 50, this 50 divided by, यह V divided होगा, velocity इसकी कितनी है, 5, so this will be equal to T, तो आपका जो T आएगा, that will be 10 second, इसका मतलब यह 10 second के बाद, एक गुसरे को meet करेंगे, you understand, देखो, इस problem को आप ऐसे भी solve कर सकते हो, अब अगर यह आप तक है, कि आप किसको rest म लो या B को rest में लो, दोनों का answer सेम आएगा, देखो, अब अगर यह equation आप ऐसे लेते हैं, यह case आप ऐसे लेते, यह A था, आप A को लेते rest में, आप A को लेते rest में, ठीक है, फिर आपको बेटा B की velocity निकाली है न, with respect to A, जरा निकालो, what is velocity of B with respect A, तो VB minus VA आएगा, VB क्या था बेटा 5, minus VA क्या है, बेटा 10, तो answer क्या आएगा, minus 5 meter per second, minus क्या क्या मतलब है, अब किस से पूछ रहे हो, A से, A को जब आप बोलोगे न, बताओ B की velocity क्या हो, वो कहेगा, 5 meter per second, अब अगर A से कहोगा न, किस direction में, minus का मतलब है, opposite, opposite मतलब किस direction में, तो A को लगेगा, B मे velocity 0, B की velocity जो ये A की तरफ जा रहा है, that is 5, magnitude 5 है, minus AC की तरफ, तो कितिने time के बाद ही meet करेंगे, दोनों में distance है न, बेटा 50, तो इसी equation से, यह यहां 5 आएगा, यह 50 आएगा, यह T आएगा, इस equation को solo करो, तो 10 आएगा, तो मैं और समझाता हूं, बेटा, I will give few more examples, so that this concept, जो है यह जो concept है, यह आप अच्छे से understand करो, क्योंकि बहुत important है यह, very important, अगर यह concept चुली आपको समझ नहीं आता है न, फिर यह बिटा, जो है, इसमें बहुत ज्यादा problem हो जाती हैं, आगे जाके, तो इसलिए आप understand कर लो कि, मैं क्या बता रहा हूं इसमें, ठीक है, examples कर सकते हो, देखो, जरा ऐसे बता हूं मुझे, बेटा, this is object c, and this is object d, ठीक है, तो let us suppose, this is a straight line, यह straight line, this is a one dimensional motion, ऐसे, तो मैं आपको कहूंगा, बेटा, c की जो velocity है, let us suppose, that is 10 meter per second, और east direction में c की velocity है, यह absolute velocity है, with respect to ground c की velocity, d की जोए velocity है, that is in opposite direction, ऐसे, और d की कितिनी velocity है, 15 meter per second, ठीक है, इस direction को हम positive लेंगे बेटा, इस direction को opposite direction को negative लेंगे, basic convention है, खुद ले लो, या उसको positive ले लो, या इसको positive ले लो, it hardly matters, अब देखो बेटा, इनके बीच में जो distance है, let us suppose, the distance between them is 100 meter, ठीक है, यही question है, जरा मुझे बताओ, आपका question जो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, that is, after how, after how much time, will the two bodies collide with each other, कितने time के बाद, यह दो object, c and d, एक दूसरे के साथ collide करेंगे, collide करेंगे, क्योंकि यह इस direction में आ रहा है, यह आप उस direction में जा रहा है, तो एक दूसरे के साथ collide करेंगे, तो बिटा आपको बताना है, किस time के बाद यह एक दूसरे के साथ collide करेंगे, देखो, आप क्या करेंगे, यही जो मैंने अभी कहा, अभी मैंने आपको कहा, आप इन दोनों objects में से, एक को treat करो, address, उसको आप reference point बना लो, जो आपको अच्छा लगे, c या d, दोनों में से एक Let us suppose, let us suppose, यह जो बेटा c है न, इस c को हम लेते हैं, address, यह हमारा है reference point, यह हमने लिया reference point, तो इसकी velocity 0, इसका मतलब हम कोई निकालनी पड़ेगी, इसकी velocity with respect to this, तो फिर बताओ मुझे, what is velocity of c with respect to d, velocity of c with respect to d, क्योंकि जो भी निकालोगे न, वो d के respect में निकालेगे, बेटा, velocity of c with respect to d, यहाँ दोनों की velocity is opposite है न, जब दोनों के velocity is opposite होती है, तो relative motion में relative velocity add हो जाती है, यह सिखाया है पिछली lecture में, तो यह निकलेगा बराबर vc plus vd, तो vc का value था बेटा 10, और vd का value बेटा 15, तो answer आ गया है 25 meter per second, असली velocity c की अपनी कितनी थी, 10 with respect to ground, पर अग आप d से पूछेंगे न, c की velocity का है, c को लगेगा खुद में rest, इस d को लगेगा मैं तो rest में हूँ, पर जो इसकी अपनी velocity है 15, यह उसी को देखा, तो जब यह उसको देगा, तो इसको लगेगा d को की वो मेरी और 25 meter per second की velocity से आ रहा है, ठीक है, simple, तो फिर चलो इसकी velocity निक 25, equal to distance कितनी है बीच में, that is 100 meter, आपको time निकालना, तो t इधर लाईए आप, so this is 100 divided by 25, तो आपका 4 second आजाएगा, इसका मदब है, they will collide with each other after 4 seconds, ठीक है, it's very important, कि जब भी दो object सी motion दी होगे न, दोनों की, तो उसको simplify करने के लिए आप एक को ले लो reference point, फिर जो बागी सारी motion ह न, उसको आप discuss कर लो, उसी के, उसी के frame में, उसी के frame में, जब आप उसी के frame में सारी motion discuss करोगे, तो ये बेटा जो है equation, ये motion जो है, ये easy, फिर बन जाएगी, देखो, देखो, चलो kinematics की एक problem इसमें करवाता हूँ आपको, आप accelerations भी देंगे, ये आप, ये concept बेटा, velocity पे भी apply होगा, acceleration पे भी apply होगा, हर एक चीजते apply होगा, for example, देखो, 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 ऐसे, ये ही दूगा मैं, let us suppose this is object A, and this is object B, ठीक है, तो again straight line motion, मैं two dimensional motion भी दिखाँगा, पहले, straight line motion, understand कर लो, ये straight line motion, देखो बेटा, इन के बीच में जो distance है, let us suppose that distance is 50 meter, 50 meter की distance है, बीच में, इसकी जो बीटा, initial velocity है, that is zero, ये जो है, ये, ये move कर रहा है, ये constant velocity से move कर रहा है, and let us suppose that constant velocity, जो इसकी है, that is, two meter per second, two meter per second, ठीक है, अगर इसकी velocity, जो है, मैं लिकूंगा, constant है, अगर इसकी velocity constant है, तो इसकी acceleration zero आएगी, फिर, fine, इसकी initial velocity zero है, पर इसकी जो acceleration है, ना, acceleration, let us suppose that is, five meter per second, इसकी acceleration बीटा, five meter per second, तो देखो, क्या होगा, initially, जब हमने motion, जो है, steady, की, start की, initially, मतलब है, t equal to zero, at t equal to zero, क्योंकि, जब आप, जब आप, कोई भी problem, solve करते हो, ना, तो initial conditions का मतलब है, at t equal to zero, initially, जब आपने, बेटा, ये जो motion है, इसको, जो है, बेटा, discuss, आपने, start किया, इसको करना, जब ये motion, start होगी, तो आप initial time, जो है, वो zero लेता हो, अगर, मान लो, 9 बजे, ये, जो motion है, ये start होगी, 9 बजे, तो 9 बजे के बदले, हम t equal to zero लेता है, फिर लेता है, t equal to one, t equal to two, t equal to three, तो, मैंने पहले भी करा है, बेटा, t equal to zero का मदब है, initial, initial, initially, इसकी initial velocity zero है, और इसकी acceleration है, five meter per second square, तो, आइस्ता, आइस्ता, इसकी velocity, जो बड़ेगी, बड़ेगी, क्योंकि acceleration positive है, न, इसकी acceleration नहीं है, ये constant velocity से मूँ कर रहा है, जब आपने start की, न, motion t equal to zero, इसकी पहले ही velocity two meter per second है, और ये इसी velocity से चल रहा है, it is moving in this direction, ये इसकी velocity की direction, और यहाँ पर ये इसकी velocity, ये इसकी acceleration की direction, मतलब ये इसी direction में आएगा, यहाँ पर आपको बताना है, कि बताओ किस time के बाद ये a, b को overtake करेगा, या a, b, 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 b को कब catch करेगा, आपको time निकाला है, कितने time के बाद, ये ही problem है, concept ही, ये फिर से understand करो, ये a है, इसकी initial velocity zero है, acceleration है, 5 meter per second square, so it has just started moving, तो ये जितना आगे आगे जाएगा, इसकी velocity बड़ेगी, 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 इसकी तो इसका मतलब है, ये कुछ time के बाद इसको definitely पीछे छोड़ेगा, ये a is b को definitely catch करेगा, definitely overtake करेगा, आपको बताना है किस time के बाद, मैंने कहा बिटा, जब भी आप ऐसे equations को solo करते हो ना, जब भी आप ऐसी problems को solo करते हो, तो आप जब दोनो bodies की motion दी होती है, तो आप एक को ले लो reference point, एक को ले लो reference frame, frame of reference, उसी के हिसाब से आप दूसरी की velocity और acceleration discuss करो, Let us suppose, यह जो B है, इस B को लेंगे हम, rest, इसको reference point लेंगे, अगर यह reference point लिया, तो हमको लेना है B जो है, यह rest में, अगर B rest में, फिर इसे के हिसाब से सारी velocity निकालनी है, पहले मुझे बताओ, बताओ velocity of A with respect to B क्या आएगी, initial velocity है यह, यह बिटा initial velocity है, क्योंकि अब आपने इसको लिया ना reference point, तो आपको आप सारी answers इसी के हिसाब से देने हैं पड़ेगे, बताओ, initial velocity of A with respect to B, अब कितनी आएगी, initial velocity of A with respect to B, क्योंकि B है reference point, तो आप लिखोगे, दोनों की velocity की direction सेम है, इसकी इस direction में, फिर इसकी velocity की direction यही है, कुछ time के बाद same direction है, तो हम minus करेंगे, यह होगा, बराबर U A minus U B, ठीक है बेटा, तो U A का value क्या है, what is the value of U A, that is 0, और U B का value क्या है, इसकी यही velocity है, आप चाहें initial ले लो, final, यही तो है, सारी velocity इसकी, that is 2, इसका मतलब है, minus 2 meter per second, इसका मतलब इसकी जो velocity है, initial velocity, that is minus 2 meter per second, ठीक, चाहें, इसके बाद acceleration, अब आपको acceleration भी related निकालनी पड़ी थी, अभी तक यह acceleration इसकी थी, अब इसकी acceleration इसके respect में निकाली है, बताओ, acceleration of A, with respect to B की क्या होगी, क्या answer आएगा इसका, answer आएगा ना, acceleration of A, minus acceleration of B, मैंने खाना, जैसे velocity को solve करते हैं, ऐसे acceleration भी solve करनी है, तो A की acceleration है, 5, minus B की acceleration है, इसकी acceleration है, 0, तो answer आएगा, 5 meter per second, ठीक है पड़ा, शाबाश, अब बताओ, अब अगर यह rest में है, तो यह move कर रहा है, किस velocity से initial velocity क्या है, इसकी कितनी, acceleration कितनी है, इसकी 5, तो अगर यह rest में होगा, मैं बताओगा आपको, इसके जो parameters है, वो यह दिये होंगे, मैं कहाँगा, बताओ, यह इसको कम catch करेगा, तो आप, यहाँ पे acceleration constant है ना, बेटा, constant, क्योंकि 5 meter per value दिया है, तो constant है, तो आप बेटा, equations of motion directly use करोगे, अब यह वाली equation use करो, s equal to ut plus 1 by 280 square, मैंने बार बार आपको बता है, यह equation तब use करनी है, जब acceleration constant है, है तो constant, पर यह equation आप किसके लिए use कर रहा है, जो motion में है, यह तो अपने rest में लिया है, पर इसमें जो parameters आएंगे न, यू, यह सारे relative parameters आ करनी है, that is 50 meter per second, 50 meter sorry, u initial velocity इसकी कितनी है, इसके respect में, आप यह गेंगे बेटा, that is minus 2, u के बदे minus 2 और t आएगा, फिर plus 1 by 2, acceleration कितनी है, इसके relative में, that is 5 और t सुगार आएगा, ठीक है, अब बेटा, यह जो equation बनी न, यह, यह, इस is 50, equal to minus 2t, plus 5 by 2 हो गया, 2.5t सुगा है, इसको इधर लाइए, या इसको इधर लाइए, यह बनेगा, 2.5t सुगा है, इसके बाद, minus 2t, इसको इधर लाइए, minus 50, equal to 0, यह बेटा, आपकी quadratic equation आई, इस quadratic equation को आप solve करिए, तो solve करने के बाद, यह वाले formula, plus minus, under, 20 सुगा है, minus 4, इसी, जो आप 10 में सीख सुगते हो, कैसे quadratic equation को solve करना बेटा, तो यहां से आपका फिर जो है, time का value निगलेगा, finally, अगर time का value यहां से negative आता है, तो इसको discard कीजिए, अगर time का value positive आता है, तो इसको accept कीजिए, तो finally, यहां से बेटा, आपका result आजाएगा, answer आजाएगा, कि इधने time के बाद यह इसको आजाएगा, समझा रहा है, देखो, देखो बेटा, I will, I will give you one more problem, इसी तरह की एक और problem, क्योंकि बेटा मैंने कहाना, this is a very important concept, although simple है, आपने अगर understand किया इसको, then this is very simple, but, this concept is very important, इसकी application is बहुत ज्यादा, अभी तक जो मैंने अभी problem दिखाई ना, इसको आप काइनेमितिक स इससे भी सॉलो कर सकते हो, without using relative motion, relative motion का concept अगर उसना भी करो तो भी, पर उससे बहुत, इसका जो है, इसका time लगता है, solve करने में, इस problem को, relative motion के concept से यह जल्दी जल्दी हो जाता है, ठीक है, जड़ा मुझे बताओ, ऐसे, suppose this is x, this is y, same equation, same concept, इसकी जो velocity है, initial velocity, let us suppose that is 4 meter per second, इसकी जो initial velocity है, let us suppose that is 5 meter per second, ठीक है बताओ, इसकी जो acceleration है, let us suppose that is 3 meter per second, इसकी जो acceleration है, let us suppose that is 2 meter per second, ठीक है, और इनके बीच में जो distance है, let us suppose that is, initial distance है, that is 100 meter, 100 meter की distance है, initially, बताओ, यह जो है न, यह इसको इस time के बाद overtake करेगा, दोनु जो है, इसी direction में, same direction में जा रहा है, अगर आप उसी direction में होंगे, तो you can understand, you can solve that thing, जैसे ऐसे, related motion के equations को add हो जाएगा, same direction में subtract होता है, इसकी velocity 4 है, इसकी velocity 5 है, इनिशली इसकी velocity ज्यादा है, यह तेज जा रहा है, इसकी velocity कम है, पर इसकी जो acceleration है, वो उससे ज्यादा है, इसका मतलब है, इसकी velocity आइसा आइसा बड़ेगी, उसकी भी बड़ेगी, पर इसकी ज्यादा बड़ेगी, अगर इसकी velocity ज्यादा बड़ेगी, तो कुछ time के बाद यह उसको overtake करेगा, वोई time तो निकालना है, जब आपने motion स्टार्ट की, let us suppose that that is t equal to 0, आप बताओ, तो after how much time, यह जो x है, यह y को overtake करेगा, यह x जो है, यह y को पीछे छोड़ेगा, यह x y को meet करेगा, same concept, दोनों मैंसे एक को rest में ले लो, इसको ले लो, उसको ले लो, दोनों मैंसे एक को ले लो, there is no problem, ठीक है, let us suppose, let us take this at rest, अगर यह rest में है, तो अब relative motion के concepts, यह y है, तो इसके आपको जो इसकी initial velocity और इसकी acceleration है, वो आप इसके respect में निकाली पड़ेगी, तो आप लिखो, initial velocity of x with respect to y, इसकी velocity कितनी है, बेटा, 4, इसकी initial velocity कितनी है, 5, तो 1 माइनस 1 meter per second आएगा, अब acceleration का relative निकालो, acceleration of x with respect to y, इसकी acceleration है, 3 माइनस इसकी है, 2, तो बेटा आएगा, 1 meter per second सुका है, अब अगर इनकी direction opposite होती है, तो यहाँ पर add हो जाता, and you know that thing, हम, शाबाश, अब equation use कर लो, s equal to ut plus 1 by 2 at सुका है, पर यह किस के लिए, यह equation use करनी है, x के लिए, with respect to y, बता दोनों में कितनी distance है, 100, शाबाश, initial velocity कितनी लोगे x की, minus 1 into t plus 1 by 2 a, a पर क्या value आएगा, 1 और t सुका है, अब यह बन गई है, आपकी quadratic equation, इस quadratic equation को solo करो, और t का value निकालो तो आपका answer आजाएगा, इसके बाद आपका काम है, and I hope, I know you can solve this thing, t का value directly आएगा कि किस time के बादे इसको catch करेगा, fine, जाबाश, so this was all about one dimensional motion, अब relative motion का concept, one dimensional motion में कैसे use करते हो, चलो मैं आपको two dimensional motion का, two dimensional motion की एक problem दिखाता हूँ, relative motion के concept से, ठीक है, बड़ी important एक problem आपको दिखाऊँगा, आप उसको अच्छे से, आराम से देखिए, यहाँ पे मैं एक diagram बनाता हूँ, let us suppose, यह मैंने एक diagram बना दी, यह diagram बना दी, यही relative motion का concept में यूज करूँगा, ठीक है, तो थोड़ा straight बनाता हूँ, ठीक है, यह मालों आपका coordinate system, मैं लिखूँगा, let us suppose this is east, this is north, यह अगर east है तो यह west है, यह north है तो यह south है, ठीक है, मेरा हमेशा है याद रखना चाहिए, if you are facing east, then on your right side, there is south, मतलब अगर यह direction east की है तो पीछो तो west है, मेरा जो right side है न, this is south, और जो left side है न, this is north, if you are facing east, then your right is south and left is north, ठीक है, if you are facing east, then your right is south and left is north, अब देखो बिटा, हमारे पास, दो cars है, दो गाड़िया है, एक गाड़ी मालो यहाँ पर, origin पर है, let us suppose this is car A, और दूसरी गाड़ी यहाँ पर है, let us suppose this is car B, यह जो car A है न, it is moving towards, it is moving towards north, इनिशली जो इनके बीच में distance है न, इनिशली, यहाँ से लेके यहाँ तक जो initial distance है इनकी, let us suppose that distance is 20 meter, ठीक है, 20 meter की distance है इनिशली, और यह जो A है न, let us suppose यह A, जो यह मूँ कर रहा, it is moving with a velocity of 4 meter पर से है, fine, और यह जो B है, यह इस direction में जा रहा है, it is moving along this west direction, and इसकी भी velocity है, let us suppose 4 meter पर से, question दिखाई दे रहा है, question समझ में आ रहा है, बिटा यह relative motion की एक simple सी problem है, two-dimensional motion के regarding, यह आपका coordinate system in terms of east, west, north, south, आपके पास दो cars है, car A, car B, car A जो है, it is at origin, and car B, जो है, it is at a distance of 20 meter from the origin, but along this line, initially, at T4 to 0, A की जो velocity है, that is 4 meter per second, B की जो velocity है, that is 4 meter per second, इसकी इसकी velocity same है, पर it is moving from south to north, and this is moving from east to west, जो आपसे question है न, वो है कि, हमें बताओ, यह, इनके बीच में जो है, distance of closest approach निकालो आप, distance of closest approach का मतलब होता है कि, जब यह move करेगा, यह भी move करेगा, A ऐसे जाएगा, B ऐसे जाएगा, तो आप एक point, इनके बीच में ऐसा होगा, एक time इन दो motions के बीच में ऐसा आएगा, जब यह एक दूसरे के, जब इनके बीच में जो distance है, वो minimum होगी है, अभी इनमें कितनी distance है, अभी जब time start हमने किया, जब हमने motion start की, तो initially इन दो के बीच में कितनी distance है, 20 meter, अब हम आप से question पूछते हैं, आप हमें बताओ, जब यह move करेगा, यह करेगा, इस direction में, यह इस direction में, आप हमें बताओ, वाट इस दिस्टन्स अफ, इसका मतलब है कि, आप हमें बताओ, कुछ time के बाद, इन में वो वाली distance हमको निकाल के दो, जो distance इनके बीच में, जिस distance का value minimum होगा, क्योंकि कुछ time के बाद, यह मानलो, इदर पहुंचा होगा, बी पहुंचा होगा, इदर, ए पहुंचा होगा इदर, फिर उन दो points के बीच में आपको distance निकाली है, पर वो वाली distance निकाली है, जो minimum होगी, for example, यहां दिखाता हूँ मैं, अगर यहां से A स्टार्ट किया, फिर पहुंचा यहां, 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 ऐसे जाएगा A, और B जा रहा है ऐसे, पहले यहां, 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 इसकी अपनी velocity, इसकी अपनी velocity, अगर आपके initial distance इनके बीच में निकालो गए न, तो वो यहां से यहां आएगी, मालो कुछ time के बाद यहां पहुंचेगा, और यह पहुंचेगा यहां, इनके बीच में इतनी distance आएगी, फिर कुछ time के बाद यहां पहुंचेगा, यह पहुंचेगा, इधर फिर इसके इन दो के बीच में इतनी distance आएगी, यह वाली distance, इसी तरह यह आगे जाएगा, यह इधर पहुंचेगा, फिर इतनी distance आएगी, आपको वो वाली डिस्टंस निकाली है जो मिनिमम होगी उसको हम डिस्टंस अब क्लोज़स्ट अप्रोच कहते हैं you have to find that distance of closest approach between a and b after certain time and in fact आप उन टाइम भी निकाल के दो कि किस time के बाद कितने time के बाद इन में जो डिस्टंस है वो मिनिमम होगी you have to find the time after which the distance between a and b the separation between a and b is minimum and also find that minimum distance उस minimum distance का value भी निकाल ठीक है अगर आप इसको normal kinematics के formula से solve करने बाठेंगे ना एक तो बहुत difficult है दूसरा it will take a lot of time इस question को हम करते हैं relative velocity के concept से solve और relative velocity का concept क्या है हमको दोनों मैंसे एक के velocity 0 लेनी है एक को reference point लेना एक को frame of reference लेना है let us suppose that let us suppose that this b is a frame of reference let us assume this b यह जो b है ना let us assume let us take it as reference किसी को आप reference लेवा बी को तो therefore इसका मतलब है बी को आप rest में लेते हो इसका मतलब अगर आप a की velocity discuss करोगे ना you have to discuss that velocity with respect to b आपको a की velocity b के respect में निकाल लिए ठीक है पहले निकालो मुझे बताओ initial लिए you have to find velocity of a with respect to b क्योंकि b आपने reference point लिए है बताओ बिटा अगर a और b की velocity की direction सेम होती तो आप इसको इस मेंसे minus करते इसकी velocity मेंसे वो minus subtract करते अगर इन दोनों के velocity आपोस्ट होती तो आप add करते पर यहाँ इस और इसकी velocity में जो direction है ना वो एंगल है ना वो 90 है मतलब a जा रहा है नौर्थ की और b जा रहा है वेस्ट की और so what is the angle between them 90 और जब 90 degree angle होता है तो आपको बत बेटा पता है तब जाकि जो relative velocity जो है उसका अंसर आ जाता है एक का क्या आंसर है बेटा four square बी का क्या आंसर है बेटा four square यह आएगा ना तो यह बेटा आएगा twice four square under root तो बेटा यह आएगा four root two meter per second यह बेटा a की relative velocity with respect to b यह जो है नहीं यह पहले lecture में मैंने सिखाया है a की बीच में a और b की बीच में relative velocity कैसे निखाते है जब 90 degree होता ने a और b के बीच में तब जाकि relative velocity ऐसे निखाते है यह निकली आपकी a की relative velocity अब पहले इस relative velocity की direction निकाल के तो यह भी पिछले क्लास में मैंने सिखाया है देखो मैंने क्या सिखाया आपको यह जो वी ए भी है ना basically vector form में यह किसके बराबर होता है वी ए vector minus vb vector याद है बेटा तो मैंने आपको कहा था उस time पर पहले आप कौन सा vector ले लो va va इस direction में है तो ले लो va this is your va ठीक है बेटा यह va है आपका और यह कौन सी direction है नॉर्थ यह va नॉर्थ की direction ने है फिर आपको कौन सा vector लेना बेटा यह minus है ना इसका म्नलब फिर आपको लेना पड़ीगा माइस वी था इस डिरेक्षं में वीAy है किस डिरेक्षं में वेज्ट माइनस डिरेक्षं में यह जो है यहाईगा आफ का expend- Hebrews तो यह बाला वेक्टर कौन सा李 डीरा टो इह अ बी अब आपको क्या निकाला ने यह वाला एंगल निकालो यह यह वाला एंगल निकालो लेट इस थीटा जरा बदाओ मुझे 10 ऑप थीटा किसके बराबर होता है यही सिखा है मैंने पिछले इकलास में परपेंडिकुलर फिर यह बेस यह वी एका वैली कितना है बेटा 4 वी यह 45 डिए यह भी 45 डिए समझा रहा है देखो शाबाश तो आपने दो गाले आपने निकाला जो वी एबी है इस यह इस कांसर 4 वी 2 मीटर पर सेकेंड और जो आपने थीटा निकाला दैट इस वह नौर्थ और इस यह नौर्थ है पिटा यह इस नौर्थ और इस के बीच मे है that is 45 अब देखो अब मैं एक और डाइगरम बनाता हूं अब एक और डाइगरम बनाता हूं जब हमने इसको सॉलू किया ना अब देखो अब यह डाइगरम जो है रिलेट्व गालॉस्टी की कॉंसेट को एफलाई करने के बाद यह डाइगरम अब कैसे बनेंगी है हम यह चर्इंगे ठीक है यंघे लॉस करेंगे करों पॅए तो आफ ऐसे है घृगे है को अब एक एक सीज आपकी तो बिटा कि यह दूसरी एक से जापकी अब देखो लूट गया यह आपका इस्ठ यह कर Jaar अशरीइं तो व कफ़ बदाओ मुझे एंगal बिटा पिक बिखोर को अब वो इस डिरेक्शन में कि... इस डरेक्शन में इंए इस डरेक्शन पिख पर फॉटिफाइव इग्रीप्र tract अउट से आएगी सिक लाकुटिए यह से माम इस आएगी से विखोर और सा Χैंच यहां पर आपका यहां पर आपका यहां पर आपका आपका यहां पर आपका यहां पर आपका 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 यहां पर आपका पर आपका यहां पर आपका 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 आ to use कि यह रहेगा अपनी जेगह इसकी वेलोश्टि कितनी आएगी वह आपने यहां निकाला है तो इसका वैलु आपने निकाला आप इसका मतलब आप बी-से कहेंगे ना की वेलास्टी क्या है बी कहेगा एक वेलास्टी है फोर रूटू मीटर पर सेट अगर आप बी से कहेंगे किस डिरेक्शन में वह कहेगा नौर्थ इस डिरेक्शन में और यह एंगल बना दा है 45 दिखाए देरा बिटा शाबाज आप मुझे बताओ अब अगर आपको यह वी अब मुझे बताओ बिटा ए और बी के बीच में मिनिममम डिस्टंस वो मिनिममम डिस्टंस इतनी होगी ना बिटा था बिसी इसका यह आपकी इसका इसका इसकी जो बैस है वे सीच है इसका जो पर पेनिकूल है वो a c b है तो यहाँ पे जो distance of closest approach है मैं लिखोंगा distance of closest approach closest approach यही आपको निकालना था what is that equal to bc क्योंकि जब आप इस पे perpendicular line ड्रा करोगे वही तो shortest distance है that is distance of closest approach और bc का अगर आपको value निकालना है तो इस triangle से निकालेंगे यह जो a b है vector vector से हम direct करेंगे यह a b है तो यह a b cos theta तो यह a b sin theta तो bc जो है bc जो है यह a b sin theta के बराबर आएगा तो a b जो है a b का कितना value है 20 और sin theta का क्या value है बिटा 45 degree और यह बनेगा 20 into 1 by rho 2 meter यह आपका बिटा distance of closest approach यह distance of closest approach अब अगर यह distance of closest approach है तो बताओ यहां से यहां पहुशने में कितना time a से c तक कितना time लगेगा क्योंकि आपको यह भी निकाला था था कि कितने time के बाद इन्हें distance of closest approach होगी minimum distance होगी तो आप लिखेंगे यहां पे time time to reach time to reach कहा c कहां से from a time to reach c from a ठीक है जरा बताओ मुझे आप डिरेक लिख होगे वेलास्टी होती है बेटा distance by time ठीक है वेलास्टी इस डिरेक्शन में कितनी वेलास्टी है बेटा that is 402 equal to distance यहां से यहां तक जो distance है अगर यह बेटा AB है यह AB cos of 45 degree होगा यह AB है तो यह AB cos of 45 degree है यह 20 है तो यह 20 cos of 45 होगा तो distance के बाद आप लिखेंगे 20 cos of 45 degree डिवाइड बे आपको time निकालना है T निकलेगा ठीक है इस equation को सॉलू कर लो यहां लिखता हूं में बेटा तो T का जो value है वो क्या आएगा आपका वाइगा 20 20 cos of 45 degree divided by नीचे क्या आएगा बेटा 4 root 2 इसको सॉलू करोगे 20 isa into 1 by root 2 divided by 4 root 2 इसको बेटा सॉलू कर लो तो एकने सेकेंड के बाद जो है आपका जो a और b के बीच में जो distance है वो minimum होगी वेटा this is how we apply the concept of relative motion in solving the problems of kinematics ठीक है आज का topic यह जो है इसको बार बार देखो इसमें मैंने आपको basic application दिखाई relative motion की जो हमने पहली लेक्चर में पड़ी थी इंशाला मैं आपको अगली लेक्चर में और applications दिखाऊंगा मैं आपको boat versus river की problems दिखाऊंगा मैं आपको man versus rain की problems दिखाऊंगा वो भी मैं इसी concept से और vector vectors के concept से बेटा मैं जो है उनको solve करेंगे ठीक है इनको बार बार देखो and for any confusion for any problem I don't think कि पहले आपको कोई confusion होना चाहिए इसमें क्योंकि बिल्कुल साफ साफ और clear मैंने दिखा दिया यह और अब खाली जरूरत है इस बात की कि आप इसको बार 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 देखो understand कर लो हर एक point को देखो जो मैं कह रहा हूं इसमें तो बागे इंशालला सब कुछ ठीक है thank you